देश में नहीं थम रहा कोरोना का कहर, अब तक तेरह लाख छत्तीस हजार आठ सौ इकसठ लोग हुए कोरोना से संक्रमित। कोरोना के चलते इकतीस हजार तीन सौ अट्ठावन लोगों की हुई मौत। कोरोना महामारी के खिलाफ लड़ाई में आई I T Madras को मिली बड़ी कामयाबी। कोरोना का पता लगाने के लिए बनाया रिस्ट बैंड, पैंतीस सौ रुपए है बैंड की कीमत। करगिल विजय दिवस आज, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नेशनल वॉर मेमोरियल पर किया शहीदों को नमन। कहा करगिल विजय दिवस है गौरवशाली परंपरा का उत्सव। करगिल विजय दिवस पर कांग्रेस ने भी शहीदों को किया नमन। राहुल गांधी ने ट्वीट कर दी श्रद्धांजलि, कहा वीर सब कुछ समर्पित करके भी भारत की करते हैं रक्षा। आज एक बार फिर पीएम मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में देश को किया संबोधित। कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर की बात। मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी ने जनता से मांगे थे सुझाव। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्यपाल को भेजा विधानसभा सत्र बुलाने का नया प्रस्ताव। इकतीस जुलाई से सत्र बुलाने की मांग। कहा कोरोना पर विशेष चर्चा कर कई बिल पेश करना चाहते हैं गहलोत। प्रस्ताव में बहुमत साबित करने का कोई जिक्र नहीं। एक अगस्त से देश में अनलॉक थ्री की प्रक्रिया होगी शुरू। अनलॉक के तीसरे चरण में भी लॉक ही रहेंगे मेट्रो ट्रेन और स्कूल। पिछले दो चरणों में मिली थी कई रियायतें। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के लिए उज्जैन महाकाल मंदिर में की गई पूजा। कोरोना पॉजिटिव आई थी शिवराज की रिपोर्ट। सी एम ने खुद ट्वीट कर दी थी जानकारी। संपर्क में आए लोगों से की टेस्ट करवाने की अपील। लद्दाख में हॉट स्प्रिंग से पीछे हटी चीन और भारत की सेना। डिसएंगेजमेंट की प्रक्रिया के तहत दोनों देशों की सेनाओं ने पीछे खींचे कदम। पैंगोंग को लेकर अगले हफ्ते सैन्य कमांडर स्तर की हो सकती है बैठक। उत्तराखंड राज्य के पहाड़ी जिलों में जल्द हो सकती है तेज बारिश। अगले बहत्तर घंटे तक भारी बारिश का अलर्ट जारी। कई इलाकों में बारिश से भूस्खलन की भी संभावना। दुनिया में कोरोना के मामलों में तेजी से हो रहा इजाफा। कोरोना संक्रमितों की संख्या पहुंची एक करोड़ साठ लाख के पार। अब तक छह लाख चालीस हजार से ज्यादा लोग गंवा चुके हैं जान। अमेरिका में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के अड़सठ हजार से ज्यादा नए मामले आए सामने। पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या हुई इकतालीस लाख चौहत्तर हजार चार सौ सैंतीस। अब तक कोरोना वायरस से एक लाख छियालीस हजार तीन सौ इक्यानवे लोगों ने गंवाई जान। कोरोना काल में चीन में शर्तों के साथ खुले सिनेमाघर, निर्देशों का करना होगा सख्ती से पालन। एक बार में सिर्फ तीस फीसदी दर्शक ही देख सकेंगे सिनेमा। चीन में पिछले पांच महीने से बंद थे थिएटर। अमेरिका के टेक्सास तट से टकराया हन्ना समुद्री तूफान, मचा सकता है भारी तबाही। लोगों को किया अलर्ट, राहत और बचाव टीम भी तैयार। जर्मनी में विमान हादसे से मचा हड़कंप, रिहायशी मकान पर गिरा एक छोटा प्लेन। हादसे में तीन लोगों की मौत। विमान क्रैश के कारणों का पता लगाने के लिए जांच शुरू। ब्रिटेन में भारत के उच्चायुक्त गायत्री इस्सर कुमार का बड़ा बयान, कहा खत्म होने को है चीन ब्रिटेन के रिश्तों का सुनहरा दौर। भारत ब्रिटेन के लिए एक दूसरे के पास है आर्थिक अवसर। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने बताया भारत में निवेशकों को लुभाने का तरीका, कहा निवेश आकर्षित करने के लिए भारत को अभी और आर्थिक सुधारों की है जरूरत। इस साल अब तक भारत को चालीस अरब डॉलर का मिल चुका है एफ डी आई।
लॉकडाउन में अच्छी खबर आई सामने। मई में ई एस I C की योजनाओं से जुड़े चार लाख तिरसठ हजार सदस्य, अप्रैल में दो लाख पचपन हजार थी नए सदस्यों की संख्या। लॉकडाउन में ढील के बावजूद कल कारखानों में गतिविधियां क्षमता के अनुरूप नहीं, सात फीसदी से भी ऊपर जा सकती है खुदरा महंगाई, आर्थिक विशेषज्ञों ने जताया अनुमान। डीजल की कीमतों में आज फिर आया उछाल, डीजल का भाव पंद्रह पैसे की बढ़त के साथ पहुंचा इक्यासी रुपये चौरानबे पैसे प्रति लीटर। पेट्रोल की कीमतों में उनतीस जून के बाद से नहीं हुआ कोई बदलाव।